बस बच्चों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उपसर्ग, ठीक है? आज हम लोग उपसर्ग को कंप्लीट कर लेंगे। इससे पहले हम लोगों ने संधि है, वर्णमाला है, ये सारे हिंदी के टॉपिक्स को कंप्लीट किया है। उपसर्ग से आप ये मान के चलेंगे कि आपके UPTET में और आपके DSSSB में भर भर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है? तो और जो बच्चे सीटेट के लिए देखना चाह रहे हैं तो सीटेट में पूछ लेते हैं, बट इतना ज़्यादा नहीं पूछते, वो लक बाय चांस की बात होती है। अदरवाइज़ सीटेट के लिए आप लोग जो मैंने पेडागॉजी की सीरीज़ चला रखी है उस पर ज़्यादा फोकस करें तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है? तो बच्चों, उपसर्ग सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि उपसर्ग होते क्या हैं। जैसा कि हमने आपको अपनी वर्णमाला की क्लास की सीरीज़ में भी ये बात बताई थी कि अब आप लोगों से परिभाषाएँ ज़्यादा पूछी जाने लगी हैं, ठीक है? तो परिभाषाओं को मद्देनज़र रखते हुए हम लोग इस चीज़ पे विशेष गौर करेंगे कि उपसर्ग क्या होते हैं। जैसे वर्णमाला में हमने पढ़ा था कि वर्णों का जो व्यवस्थित समूह होता है उसे वर्णमाला कहते हैं। तो ऐसे ही उपसर्ग जो है बच्चों वो शब्दांश होते हैं, ठीक है? और इसकी विशेषता है कि ये शब्द के आगे लगते हैं। एक शब्द में एक से ज़्यादा उपसर्ग हो सकते हैं, ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है? तो जी हाँ, बिल्कुल हो सकते हैं, एक शब्द में एक से ज़्यादा उपसर्ग हो सकता है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि उपसर्ग वो शब्द होते हैं जो कि किसी भी शब्द में आगे लगते हैं। जैसे कि आपके पास उदाहरण के लिए एक शब्द है प्रत्येक। तो बच्चों, आप किसी भी शब्द का जब संधि विच्छेद करते हैं, इसीलिए हमने आपको संधि पहले ही कंप्लीट करा दिया था। हालांकि बहुत से टीचर संधि को बाद में पढ़ाते हैं, बट इसी वजह से क्योंकि वो आप लोगों के बहुत हद तक आप लोग पढ़े हुए रखते हो ना, तो आपका एक बहुत अच्छा रिवीजन हो जाता है। जब आप प्रत्येक का संधि विच्छेद करेंगे तो प्रतिधन एक आएगा ना, तो जो पहले शब्द लगा है बस वही उपसर्ग होगा, यानी कि जो प्रति है हमारा वो उपसर्ग हो जाएगा। प्रतिवर्ष में प्रतिधन वर्ष होता है तो प्रति यहाँ पर भी उपसर्ग हो जाएगा। अनुचित में अनधन उचित होता है तो जो जो अन है ये हमारा उपसर्ग कहलाएगा। शब्द के मूल भाग को अलग करने पर जो आगे का शेष भाग बचता है उसे ही उपसर्ग कहते हैं। जैसे कि अभी हम लोगों ने देख लिया था प्रत्येक में प्रतिधन एक, जब जैसे ही हमने उसका संधि विच्छेद किया तो जो उसका आगे का भाग था वो था प्रति, तो वो जो प्रति है वही हमारा उपसर्ग है। यानी कि कोई भी मूल शब्द है, मूल शब्द जैसे कि उदाहरण में हम प्रत्येक ही ले लेंगे तो उसके मूल भाग को जब हमने इसका संधि विच्छेद किया तो प्रति और एक आया ना, तो एक क्या है, एक मूल शब्द है। तो जब हम इसको अलग कर लेंगे तो जो शेष बचेगा, शेष क्या बच रहा है, प्रति बच रहा है ना, तो यही हमारा उपसर्ग कहलाएगा। अब ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं और डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्न में से किसमें उपसर्गों की संख्या कितनी है। तो संस्कृत में उपसर्गों की संख्या बाईस होती है, हिंदी में दस होती है, उर्दू में उन्नीस और इंग्लिश में आठ होती है, ठीक है। अब हम लोग एक एक करके इन सभी को पढ़ लेंगे और उपसर्ग में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है।
तो बच्चों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि संस्कृत में जो उपसर्ग की संख्या है वो बाईस है। तो अब हम लोग देख लेते हैं वो बाईस कौन कौन से हैं। सबसे पहले तो अति अति मतलब होता है अधिक, फिर अधि, फिर अनु, अप, अभि, अव। अगर हम लोग इनसे एक एक इनका उदाहरण भी देखते चले तो देखिए बच्चों, अति समझ कर आप ये मत सोचिएगा कि यहाँ पे अत्यंत कैसे हो गया। जैसे ही आप अत्यंत का संधि विच्छेद करते हैं तो वो आपका अतिधन अंत ही निकल कर आएगा, ठीक है? और प्रत्येक शब्द का आप उपसर्ग तभी सही बता सकते हैं जब आप उस शब्द का पहले संधि विच्छेद करेंगे। ये एक ट्रिक है, इस चीज़ को आप लोग ज़रूर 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 नोट कर लीजिएगा, ठीक है? जब हम अतिधन अंत करेंगे तभी हमारा जो उपसर्ग है अत्यंत का अति निकलेगा, ठीक है? अति में भी अतिधन ई एव करेंगे, अति इंद्रिय में अतिधन इंद्रिया इंद्र करेंगे, अत्यधिक में अतिधन अधिक करेंगे और अधिउत्तम में अतिधन उत्तम करेंगे, ठीक है बच्चों? ऐसे ही जब हम लोग अधि की बात करते हैं तो अधिकृत है, अध्यक्ष है, अधीक्षण है, ये कुछ आपके लिए मैंने काफ़ी सारे सारे उदाहरण रखे हैं। आपके एग्जाम्स में, आपके एग्जाम में UPTET में तो और डी ट्रिपल एस में भी इसी से फंस जाएगा, ठीक है? आप लोगों को ज़रा भी इधर उधर से जा कर के कंटेंट इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो अगर आप लोग देख लेते हैं, अगर नोट्स बनाना चाहे तो बना लीजिए, अदरवाइज़ आप तीन से चार बार सुनेंगे तो भी आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अनु, अनु मतलब होता है पीछे या फिर कुछ सामान, जैसे कि अनुज, अनुरूप, अन्वय, अन्वेषण, अनुदित, अन्वेषण या फिर अनुच्छेद। तो इन सब का जो संधि विच्छेद है वो आप अनुधन अज, अनुधन रूप, अनुधन वय, अनुधन इक्षण, अनुधन उदित, इस तरीके से करेंगे, ठीक है। अप, चौथा संस्कृत का उपसर्ग है अप, अपव्यय, अपकर्ष। पांचवा है अभि, अभिभूत, अभ्युदय, अभ्यंतर। छठवां है अब, अब यानी कि अवतार, अवज्ञा, अवको, अवकाश, अवशेष। आ, आघात, आगम, आमोद, आतप। उत, उत यानी ता के नीचे हलंत यानी कि जो ता है व्यंजन संधि में हम लोगों ने पढ़ा था वो अपने ही वर्ग के पहले या तीसरे में बदल जाता है ना, तो किसमें बढ़ेगा? ता, था, दा, धा, जा, पांचवें में भी बदलता है, हाँ पहले तीनों और पांचवें में बदलता है। तो आप क्या करेंगे, ता जो है वो जा में, आप जैसे ही संधि विच्छेद करेंगे आपको अपने आप ही ये सारी चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी। उप, उपवन, उपेक्षा, उपेक्षा का जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो उपधन इच्छा आएगा ना, तो उपेक्षा, ठीक है। दस है दुर, दुर यानी कि दुर्व्यवहार, दुर्दशा, दुर्व्यवस्था। दुष, दुष यानी कि दुस्साहस, दुशासन, दुशासन तो संधि विच्छेद में भी बहुत बार पूछा जाता है और आपसे उपसर्ग में भी इसका पूछ सकता है। तो ये सब चीज़ें बहुत बेसिक सी हैं, अगर आप वीडियो से देख के अपने नोट्स बनाना चाहें, अदरवाइज सुनना चाहें तो आपको याद हो जाएगा। नी, नी मतलब होता है न्यून, न्यून का आप लोग संधि विच्छेद मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। हमने आपको संधि के जब सिक्सटी क्वेश्चन की सीरीज़ कराई थी तब आप लोगों को कराया था, ठीक है। निर, निरामिष, निरवलंब, निर्धन, निरोग, निरस।
ठीक है, निश निश मतलब निश्चल, निष्काम, निष्फल, निस्संदेह, प्र प्रयत्न, प्रारंभ, प्रोज्जल, परा पराक्रम, पराविद्या, परि प्रति, वि शु सम अन। ये जो है हमारे बाईस, ये संस्कृत के उपसर्ग हैं, ठीक है। हिंदी में अगर बच्चों हम लोग बात कर लें तो हिंदी में हम लोगों ने कितने उपसर्ग पढ़े थे? उन्नीस पढ़े थे ना। हिंदी में बच्चों उन्नीस नहीं, दस है, ठीक है। उन्नीस तो हमारे उर्दू में है। आप लोग जरा जरा सी चीज़ों में मात खा जाते हैं। हिंदी में दस उपसर्ग हैं। किस तरीके से? भर, भरा पूरा भरा पूरा जैसे कि भरा हुआ पेट, भरकम, भरपूर, भर सक, भरपाई, ठीक है। अन अन मतलब होता है अनपढ़, अन मतलब होता है जैसे बिना और नहीं तो इसका तो हमें अर्थ नहीं चाहिए, लेकिन जैसे अन्न से बने हुए शब्दों को हमें पता होना चाहिए। अगर हम मान लीजिए यहाँ पे हमने सब ले लिया अनजान, तो अनजान का आप जब संधि विच्छेद करेंगे तो अनधन जान ही तो कर देंगे ना, बहुत ईजी सा वर्ड है। तो आपको अन्न ध्यान रखना है। अध अध यानी कि अधपका, अधजला, अधकचरा, अधमरा, अधगला। हम लोग कुछ कोई कोई लोगों को देख के कहते हैं कि ऐसा अधमरा सा जा रहा है, तो अधमरा में जो संधि विच्छेद है तो अध धन मरा हो गया ना, तो मरा तो मूल शब्द हो गया। मूल शब्द को बात करने के बाद जो भी शेष रह जाता है वो हमारा उपसर्ग कहलाता है, ठीक है। उ, उन, औ, का, नाना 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 प्रकार, नाना रूप, नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग हुआ करता था। कु और आ, ये दस हमारे हिंदी के संधि हिंदी के उपसर्ग हैं बच्चों। इनको आप लोग जरूर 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 नोट कर लें। ऊ से ऊंचा, उजड़ना, ऊंचा का आप लोग संधि विच्छेद मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक तो आप लोग न्यून का बताएंगे और दूसरा आप लोग ऊंचा का बताएंगे, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ेंगे। उर्दू में अगर हम लोग उपसर्ग की बात कर लें तो उर्दू में उपसर्ग होते हैं बच्चों उन्नीस, ठीक है। जैसे कि उन्नीस कौन कौन से? ला, बद, बे, कम, ठीक है। ला से जैसे लाजवाब, लाचार, जा के नीचे मात्रा आएगी, लापरवाह, लापता, बद, बद यानी बदसूरत, बदनाम, बददिमाग, बदबू, बदकिस्मत, ठीक है। बे, बे यानी कि बेकाम, बेअसर, बेअसर, बेरहम, बेईमान, बेरहम। कम, कम मतलब कम वक्त, कमज़ोर, कम दिमाग, कम अक्ल, कम उम्र, कम अक्ल के नीचे भी मात्रा आएगी, ठीक है। गैर, गैर यानी गैर कानूनी, गैर ज़रूरी, गैर हाजिर, गैर सरकारी, ठीक है। ना, ना यानी कि नालायक, नामुमकिन, नाराज, नादान, नापसंद। फिर सात, खुश, खुश यानी कि खुशवार, खुशमिजाज, खुशबू, खुश दिल। हम, हम यानी कि हम उम्र, हम दर्द, हम राज, हम पेशा। इन, इन यानी कि इन वक्त, इन जगह, एन मौका। लोग नहीं कहते एन वक्त पे उस जगह पहुंच जाना, एन मौके पे मिलना चाहिए, वो ऐसे नॉर्मल हम लोग अपनी बातचीत बातचीत में इन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि ये उर्दू के शब्द हैं, लेकिन हम लोग उर्दू, हिंदी, अरबी सब कुछ मिक्स करके बोलते हैं। हमारी जो भाषा है वो बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक हो चुकी है।
सर सर बच्चों जो है वो इंग्लिश का भी एक उपसर्ग है, ठीक है। और यहाँ पर सर अगर आपको इनके नीचे जैसे कि यहाँ पर तो कोई भी ऐसा जा शब्द है तो जैसे कि जा है, का है, शाह है, इन शब्दों के नीचे अगर आपको मात्रा देखने को मिल जाती है या आप ऑप्शन से भी पता लगा पाएँगे तो भी आप समझ जाएँगे कि ये उर्दू के शब्द हैं। जैसे सरताज है, सरदार है, सरपंच है, सरकार है, ऑल राइट। क्योंकि उर्दू के शब्दों की पहचान होती है कि का है, ता है, जा है, शाह है, तो इनके नीचे क्या होती है, मात्रा अंक की बिंदी लगी होती है, ठीक है। फिर बेस, बेशकीमती, बेशुमार, बेअक्ल, बेसहूर, बा बाकायदा, बाइज्जत, बा अदब, बमौका, अल, अलबत्ता, अलविदा, ठीक है। ये तेरह क्वेश्चन, ये तेरह मैंने आप लोगों को उर्दू के उपसर्ग कराए हैं, ये तेरह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छः बचे हुए हैं, आप लोग चाहें तो बताएँगे तो हम उनके लिए अलग से बना देंगे वीडियो, अदरवाइज़ आपके लिए तेरह ही सफिशिएंट है। अब हम लोग अंग्रेजी के कुछ उपसर्गों की बात कर लेते हैं। अंग्रेजी के उपसर्ग हैं जैसे कि सब, सब, ठीक है। सब में हम लोग जैसे पढ़ते हैं sub inspector, sub committee, sub जज, ठीक है। डिप्टी, डिप्टी जैसे deputy collector, deputy registrar, deputy minister. Vice, vice जैसे वाइस सराय, वाइस चांसलर, वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। जनरल जैसे जनरल मैनेजर है, जनरल सेक्रेटरी है। तो जितने भी अंग्रेजी के शब्द होंगे वो आपको इंग्लिश के उपसर्गों का काम आराम से करते हुए मिल जाएँगे। जैसे चीफ, चीफ का मतलब होता है प्रमुख, chief minister, chief engineer, chief secretary. Head जैसे कि head master, head clerk, head clerk, ठीक है। ये थे बच्चों हमारे उपसर्ग के पहचानने की वीडियो। संस्कृत में बाईस, हिंदी में दस, उर्दू में उन्नीस और इंग्लिश में कितने उपसर्ग थे आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे। वेल मैं आपको बता देती हूँ कि इंग्लिश में हमारे आठ है, ठीक है। राइट बच्चों, ये है उपसर्गों को पहचानने की कुछ टेक्निक। टेक्निक कुछ भी नहीं है, टेक्निक बस इतना ही है कि आपको जो भी शब्द बच्चों दिया गया है आप अगर उसका संधि विच्छेद कर लेंगे तो आप उसका उपसर्ग अपने आप निकाल लेंगे। अत्याचार अति होगा इसका उपसर्ग, ठीक है। आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। अतिरिक्त, अत्यंत, अत्याचार, अध्यक्ष, अत्याचार अति, अध्यक्ष, अध्यात्मक, अधिभार, अधि। उसके आगे अगर हम लोग बढ़ते हैं अनुकरण, अनुज, अनुमान, अनुग्रह यानी कि अनु, अन्वय यानी कि अनु, अनधन, अनुधन वह, ठीक है। अपराध यानी कि अपधन राध, अपशकुन मतलब अपधन शकुन, नहीं बोलते हैं अपशगुन हो गया, अपसर्ग, अपधन कर्ष, अपमान, अपधन मान, अभिमुख, अभिधन मुख, ठीक है ना बच्चों। ये तो देखिए बहुत इजी है, मैं आप लोगों को सारे अगर दिखा दूं एक बार, आप लोग आराम से देख लीजिए। अवगुण, अवधन गुण, अवसान, अवधन सान, आजन्म, आधन जन्म, आहार, आधन हार। देखिए बच्चों आहार का संधि विच्छेद आप और आप लोग क्या करेंगे, खुद ही सोचिए ना, कुछ भी नहीं करना, इसको यहाँ से ब्रेक कर देना, ये मूल शब्द हो जाएगा, ये हमारा उपसर्ग हो जाएगा।
ठीक है? कुछ इंग्लिश के आगे जैसे कि सब इंस्पेक्टर यानी कि सब चीफ मिनिस्टर यानी कि चीफ, उपनाम में कौन सा संधि उपसर्ग है? उप, उपभोग में है, उप, उपहार में है, दुर्लभ में दुर, दुर्गण में दुर, दुष्कर्म में दुष, दुष्प्रयाय में दुष, निबंध में नी, निग्रह में नी, निरोध में नी, नियुक्ति में नी, निरोग में निर, निर्वाह में निर, निर्दय में निर, निष्कपट में निश, निश्चल में निश, निष्कलंक में निष, पराभाव में परा, पराजय में परा, परिजन में परि, परिणय में परिधन, अणय यानी कि परि हो गया, परिमाण में परिधन माण यानी कि परि, प्रकोप में प्रा, प्रसार में प्रा, प्रहार में पा, प्र, प्रजन में मा, प्रकाश में प्रा, ठीक है, प्रत्येक में प्रति, फ़िलहाल में फिल, लाइलाज में ला। लाइलाज जो है बच्चों ये उर्दू का उपसर्ग है, ठीक है। उम्मीद करेंगे कि यह बात आपको याद होगी। यहाँ पे ये छप्पन आपको हमने उपसर्ग पहचानने की क्वेश्चंस दिए हैं। इसके अलावा हमने आपको कम से कम नहीं तो पाँच पाँच उदाहरण तो प्रत्येक उपसर्ग का सामने लिख करके दिया है, ठीक है। आप लोग आराम से वीडियो देखेंगे पॉज करके, और जितना कुछ भी इसमें है ये आपके लिए सफिशिएंट है, और अदरवाइज़ तो यूट्यूब पे इतने चैनल है वो भी आपके लिए सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। अयुक्ति में कौन सा उपसर्ग है? तो अतिधन उक्ति, अतिधन उक्ति अति है, ठीक है। अध्यक्ष में बताइए कौन सा उपसर्ग है? अधिधन अक्ष यानी कि ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, अनुज में कौन सा उपसर्ग है? अनुज, अनु, अब आप लोग मुझे बताएँगे इसमें अनुज होगा या उज होगा? तो बच्चों उज कुछ भी नहीं होता है। देखो जा का मतलब होता है सब कुछ, जा से जलज होता है, ठीक है, यानी कि जल से उत्पन्न होने वाले, यानी कि कमल, यानी कि चंद्रमा। ऑल राइट, तो इसका जो सही आंसर है वो अनु होगा। देखिए यहाँ पे मैंने आंसर सही लिख भी रखा है आप लोगों के लिए। अधिभार, अधिधन भार, इसका ऑप्शन सही जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी हमारा, ठीक है बच्चों। प्रजनन में कौन सा उपसर्ग है? प्रज है बच्चों, और कोई सा नहीं है। प्रज, आई मीन प्रा है, सॉरी, प्रजन में है ना, तो प्र मैं यहाँ पे फिर से लिख देती हूँ, प्रधन जनन, तो जनन तो मूल शब्द हो जाएगा ना, जैसे प्रहार है, प्रकाश है, इन सब में प्रा जो है वो उपसर्ग होगा। ऑल राइट, ये हमारे पाँच क्वेश्चन थे बच्चों। यही है सिर्फ उपसर्ग। उपसर्ग अपने आप में कोई बहुत डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है। अगर अब आप लोग चाहेंगे तो इसके क्वेश्चंस भी आप लोगों को हम करवा देंगे। मेरा काम तो आप लोगों को सिर्फ पढ़ाने का है, बाकी पढ़ना कैसे है वो आप लोग जानते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care. और वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सब्सक्राइब कर दें अगर नए हो तो, लाइक करें, शेयर करें।